नमस्कार welcome you world affairs. मैं हूं prashant dhawan. Now recently Chola empire को लेकर एक कंट्रोवर्सी स्टार्ट हो गई है, क्योंकि कुछ फिल्म मेकर्स है साउथ में, उन्होंने ये कहा है कि जो रिसेंट movie बनी है Chola Empire पर, उसमें गलत तरीके से हिस्ट्री दिखाई गई है। इनके हिसाब से Chola Empire Hindu religion को फॉलो नहीं करता रहा। यहाँ पर आप देख पाओगे एक तमिल फिल्म मेकर है, उसके अलावा kamal haasan अलग से, इन्होंने ये कहा है कि Chola Empire के टाइम में कोई कलेक्टिव हिंदुइज्म Religion था ही नहीं, तो Chola Empire को हिंदू दिखाना गलत है। ना पहली बात तो यहाँ पे आपको समझना होगा कि movie किस एम्पायर के बारे में बनी थी और movie में दिखाया क्या गया है। ये आपके सामने है Chola Empire अपनी पीक पर, नाइन्थ से लेकर टेंथ सेंचुरी पर ये बिल्कुल अपने जेनिथ पे था। यहाँ पे आप देख पाओगे इनका इन्फ्लुएंस टेरिटरी की अगर हम बात करें, लैंड की बात करें, तो मॉडर्न डे केरला, तमिलनाडु, उसके अलावा कर्नाटका का रीजन, बाकी कई जो मॉडर्न डे इंडियन स्टेट्स है, इन सब की टेरिटरी Chola Empire के अंडर आती थी। उसके अलावा आप अगर देखो इवन ओडिशा, बंगाल तक इनका इन्फ्लुएंस था। फिर आप अगर नीचे देखोगे यहाँ पर तो जो बहुत सारे आज के समय में मॉडर्न डे आसियान देश है, Singapore, Malaysia, Indonesia, even Myanmar, Vietnam, यहाँ पे आपको Chola Empire का इन्फ्लुएंस दिखेगा। और इसी एम्पायर पर रिसेंटली एक movie बनी है ponniyin selvan. ponniyin selvan वन अभी रिलीज करी गई है, इसके और भी पार्ट्स आएंगे इन द फ्यूचर. ये movie बनाई है मणिरत्नम ने और इस movie पे फोकस किया गया है कि चोला डायनेस्टी किस तरीके से फैली, इसका विस्तार कैसे हुआ, किस तरीके से इन्होंने श्रीलंका कब्जाया, बाद में साउथ ईस्ट एशिया में इनका इन्फ्लुएंस फैलता गया। और साथ साथ ये भी दिखाया है कि पांड्या एम्पायर के साथ किस तरीके से इनकी राइवलरी आगे बढ़ी। तो बहुत अच्छे तरीके से इन्होंने Chola Empire और उसके आसपास की जो हिस्ट्री है वो समझाई है। और उस सब के अलावा आप अगर इस movie के डिटेल्स पर फोकस करोगे तो यहाँ पर यह भी दिखाया गया है कि Chola Empire अपने टाइम के हिसाब से कितना प्रोग्रेसिव था। फॉर एग्जाम्पल आर्ट, आर्किटेक्चर, इन सब एस्पेक्ट्स पर आप अगर इस एम्पायर का फोकस देखोगे तो साफ दिखता है कि ये एक बहुत ही ज़्यादा सिविलाइज्ड एम्पायर था। उसके अलावा जो इनके शहर थे बहुत सिस्टमेटिक तरीके से बने थे। फीमेल्स को यहाँ पर काफ़ी रिस्पेक्ट दी जाती थी। Chola Empire के टाइम में कई जो यहाँ पर सिटीज़ हैं बहुत मेजर सिटीज़ थी, उनका नाम कई जो इनकी फीमेल एम्प्रेस थी उनके सम्मान में रखा गया, जो यूजुअली होता नहीं था। आप नाइन टेन सेंचुरी देखो तो फीमेल्स को इतना सम्मान कहीं नहीं मिलता था कि उनके नाम पर कोई आप शहर का नाम रख दो या फिर कोई रिवर का नाम रख दो। ये एक बहुत ही ज़्यादा रेयर अकरेंस थी। और सबसे एक इंटरेस्टिंग बात मैं आपको ये बताऊं, Chola Empire का जो आप कह लीजिए इनिशियल राइज था, इनकी शुरुआत हुई थी इनके राइज की 848 एडी में। उसके बाद ये अपने पीक पे पहुंचे 1030 एडी के आसपास। और एक कहावत मशहूर है Chola Empire के बारे में कि जब Chola Empire वियतनाम तक फैल रहा था, जब इनका इन्फ्लुएंस साउथ ईस्ट एशिया में लगातार फैलता जा रहा था, तब हमने नॉर्थ में देखा कि लगातार इन्वेजन हो रही थी। सोमनाथ टेम्पल उसी समय लगातार रेड किया गया मोहम्मद गजनी द्वारा, जब चोला किंग्स वियतनाम पे विस्तार कर रहे थे। तो ये आप कह लीजिए एक यूनिक टाइम था इंडियन हिस्ट्री का। साउथ फ्लरिश कर रहा था, साउथ में विस्तार हो रहा था, नॉर्थ लगातार सिकुड़ता जा रहा था, north was under a lot of pressure. और इसलिए आज भी हमारे वेरियस जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं ये ओपनली कहते हैं कि सिंस हिस्ट्री टेक्स्ट बुक्स में, एनसीईआरटी में और जगह Chola Empire को उस हद तक कवर किया जाता नहीं है जितना कवर किया जाना चाहिए। तो इसलिए ना हम इंडियंस ने अभी तक एब्जॉर्ब नहीं किया है, समझी नहीं है ये बात कि Chola Empire कितना पावरफुल था अपने टाइम पे। और यहाँ पे आप देख पाओगे ये उनकी पूरी स्टेटमेंट है। ये एक्चुअली एक वीडियो शेयर कर रहे थे एक मंदिर की जो आपको मिलेगा तमिलनाडु में। ये मंदिर Chola Empire के पीक पर बनाया गया था। तो यहाँ पर ये कहते हैं कि इंडियंस को ना कभी खुद समझ में आ गया कि Chola Empire टेक्नोलॉजिकली कितना पावरफुल था, कितना एडवांस था, और सिंस ये बात कभी हमको समझ नहीं आई, हम कभी दुनिया तक ये बात पहुंचा नहीं पाए कि ये एम्पायर हिस्ट्री बुक्स के सुनहरे पन्नों में जिसका नाम होना चाहिए उसको उतनी रिकॉग्निशन नहीं मिली जितनी मिलनी चाहिए थी। तो अब आप यहाँ पर समझ गए किस एम्पायर की यहाँ पर हम बात कर रहे हैं। अब मेन इशू यहाँ पर यह आता है कि वजह अजीब है, आज भी हम इस पर डिबेट कर रहे हैं, मगर डिबेट एक स्टार्ट हो चुका है। काफ़ी इस पर आप देखोगे न्यूज़ चैनल्स पर आर्टिकल्स पब्लिश हुए हैं, ट्वीट्स हो रही है ऑनलाइन सोशल मीडिया पर कि जी ये महान एम्पायर जिस पर हम सब प्राउड करते हैं, ये एम्पायर, इस एम्पायर का रिलीजन क्या था, क्या ये लोग हिंदुइज्म फॉलो करते थे या फिर नहीं करते थे? क्योंकि आज जो रिसेंट movie बनी है मणिरत्नम साहब की, उसमें इंडिकेशन साफ लगती है कि इस एम्पायर का मेन रिलीजन हिंदुइज्म था। अब रिसेंटली क्या होता है कि कई डायरेक्टर है वो कह रहे हैं साउथ में कि नई Chola Empire के किंग्स को हिंदू दिखाना गलत है, और kamal haasan साहब ने यहाँ पर यह भी कह दिया कि उस टाइम कोई Hindu Religion, एक कलेक्टिव Hindu Religion था भी नहीं। यहाँ पे आप देख पाओगे इनकी स्टेटमेंट है, Kamal Haasan agrees with the director, Hindu religion was not there in Raja Raja Chola's period. और इन्होंने आगे ये भी कहा है कि उस टाइम और बहुत टाइप के रिलीजन होते रहे, शैविज्म था, उसके अलावा समानंद था, वेरियस और टाइप के रिलीजन थे, Hindu Religion कलेक्टिवली कुछ एग्जिस्ट करता नहीं था। और ब्रिटिशर्स आए बाद में, ये इन्होंने ऐड करी है बात कि जब ब्रिटिशर्स भारत में आए तब इन्होंने हमको कलेक्टिवली एक नाम दिया कि इस पूरे कॉन्टिनेंट में, सब कॉन्टिनेंट में जो लोग ये यहाँ पर ये सर्टन प्रैक्टिसेस फॉलो करते हैं इनको हम क्या बुलाएं, तो फिर ब्रिटिशर्स ने हमको नाम दिया हिंदू। तो ये इन्होंने बात बोली है रिसेंटली। और ऐसा नहीं है कि ये स्टेटमेंट ये पहली बार दे रहे हैं, इससे पहले भी ये कह चुके हैं कि जो वर्ड है हिंदू ये कोई नेटिव नहीं है इंडिया का, ये नाम हमको पहले मुगल्स ने दिया था और बाद में इस नाम को एंडोर्स किया ब्रिटिशर्स ने। अब ये जो स्टेटमेंट्स है, ये जो पूरी controversy है, मैटर इसलिए करती है क्योंकि इंटरनेशनली जहां भी Chola Empire की बात होती है ना, तो वहां पर Chola Empire को एक हिंदू एम्पायर ही बुलाया जाता है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको दिखाऊं, यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में ना देखो, Chola Empire ने पूरे तमिलनाडु में, साउथ इंडिया में बहुत सारे मंदिर बनाए थे। उनमें से सबसे तीन बहुत ही फेमस मंदिर हैं जिनको हम कहते हैं ग्रेट लिविंग चोला टेम्पल्स। ये टेम्पल 11 से लेकर ट्वेल्थ सेंचुरी के आसपास बनाए गए थे। और इन टेम्पल्स के बारे में आप अगर पढ़ोगे तो साफ साफ लिखा है कि शिव मंदिर थे ये, शिव जी के लिए ये मंदिर बनाए गए थे। और आप कहीं भी पढ़ोगे, किसी भी आप वेबसाइट पे चले जाओ, चाहे विकीपीडिया हो, ब्रिटानिका हो, वहाँ पर ये यही कहते हैं कि जो यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है ग्रेट लिविंग चोला टेम्पल्स की, ये एक ग्रुप है of Chola dynasty era Hindu temples in the state of Tamil Nadu. अब ये हमने बात कर ली है विकीपीडिया की, आप ब्रिटानिका में भी जाओगे जो अपने आप में बहुत ही बड़ी एनसाइक्लोपीडिया है, ब्रिटानिका भी ये कहती है कि Chola kings were Hindus who worshipped Lord Shiva. तो देखिए अगेन कंट्रोवर्सी बहुत इंटरेस्टिंग है कि हम हिंदू एक एम्पायर को कब कहेंगे, कब हम कहेंगे कि एक सर्टन एम्पायर Hindu Religion को फॉलो करता रहा, जबकि दुनिया आप अगर देखो कलेक्टिवली यही मानती है कि Chola Empire के जो किंग्स थे दे फॉलोड Hindu Religion. तो यहाँ पर मैं आप लोगों से पूछना चाहूँगा कि क्या अभी जो स्टेटस है इंटरनेशनली एनसाइक्लोपीडियाज में, बुक्स में, कि Chola Empire के जो एम्परर्स थे दे फॉलोड Hindu Religion, क्या यही स्टेटस होना चाहिए या फिर आप मानते हैं कि नहीं ये kamal haasan ठीक कह रहे हैं, बाकी और जगह ठीक कह रहे हैं? इस बात को लेकर डिबेट है कि ये एम्पायर जेन्युइनली हिंदुइज्म फॉलो करता था या नहीं करता था। लिखिएगा इसके बारे में कमेंट सेक्शन में। अगेन देखो, मैं अपना ओपिनियन आपको बताऊंगा नहीं, मैं आपको बता सकता हूं कि कंट्रोवर्सी कहाँ से शुरू हुई, किस एम्पायर के बारे में कंट्रोवर्सी थी इंटरनेशनली अकेडमिक्स में, दुनिया भर की आप अगर इंसाइक्लोपीडियाज देख लो, क्योंकि यूजुअली जब हम बात करते हैं एम्पायर्स की तब हम एनसाइक्लोपीडिया की ही बात करते हैं, क्योंकि दुनिया भर में चाहे कोई रशिया में हो, जापान में हो, यूएसए में हो, वो Chola Empire के बारे में नॉलेज इन एनसाइक्लोपीडिया से ही गैदर करेगा। तो यहाँ पर जो लिखा है ये मैटर करता है। तो इसलिए मैंने अपनी तरफ से जो जानकारी है आपके सामने रख दी है। आगे मैं यहाँ पे आपका ओपिनियन जानना चाहूँगा, लिखिएगा इसके बारे में कमेंट सेक्शन में। I would really like to know your thoughts. Finally यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि लाइफ में अगर आप एक बार प्रॉपरली यूपीएससी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं जेन्युइन तरीके से, तो आप unacademy का स्पेशल कॉम्बो पैकेज परचेज कर सकते हैं। कमेंट सेक्शन में जाइए, यहाँ पे आपको मिलेगा लिंक इस कॉम्बो पैकेज का। नाउ इस कॉम्बो पैकेज की खास बात यह है कि आपको यहाँ पर प्रीलिम्स, मेंस और ऑप्शनल तीनों की तैयारी करने का मौका मिलता है इन अ सिंगल परचेज। ये सारे जो आप कोर्सेज हैं अलग-अलग परचेज करोगे तो ten to fifteen thousand rupees आपको एक्स्ट्रा पे करने होंगे, तो कॉम्बो में वैसे ही आपकी सेविंग होती है। तो अगर मान लीजिए अभी आपका प्लान है कि आप दो तीन साल में आराम से यूपीएससी के एग्जाम का एक प्रॉपर अटैम्प्ट देंगे, तो जो छत्तीस महीने का कोर्स है ये आप कर सकते हैं परचेज। मगर जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं कभी भी पे मत कर देना, सिंपली यहाँ पर कोड यूज़ करो PD10 और प्राइसेस गिरना स्टार्ट हो जाएंगे। The prices will start falling. सिर्फ तीन हज़ार रुपये में यूपीएससी ऑप्शनल, प्रीलिम्स, मेंस तीनों की तैयारी आप कर सकते हैं with Unacademy. So use the code PD10 and save money. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.